Welcome to GK classes. So आज हम संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में जो है डिस्कस करेंगे, क्योंकि आप कितना भी रट लीजिए, ऐसा नहीं है कि रट लेंगे तो सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। तो उसको क्या है कि एक अच्छे प्रोसेस के द्वारा हर क्वेश्चन के थ्रू अगर आप समझेंगे तो आपको क्या होगा कि क्वेश्चन के साथ उसका आंसर भी याद होगा एंड उससे जो रिलेटेड दूसरे ऑप्शन होंगे उनके भी जो आंसर बन सकते हैं वो सारी चीज़ें जो हैं आपको हर क्वेश्चन में जो है क्लियर हो जाएंगी। तो रटने से बेटर है कि आप क्वेश्चन के फॉर्म में सारी चीज़ें सीखें। इसके पहले भी मैंने एक polity की क्लास ली हुई है, आपने वो नहीं देखा है तो उसकी भी प्लेलिस्ट मैंने यूट्यूब पर बनाई हुई है अपने, तो आप वहाँ पर भी जाकर देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं बिना टाइम वेस्ट के। पहला क्वेश्चन जो है, भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रपति के पास अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। अध्यादेश को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ऑर्डिनेंस। इसे बोलते हैं ऑर्डिनेंस। एंड ये किस में है? राष्ट्रपति के पास जो अध्यादेश है उसका अनुच्छेद कौन सा है? तो वो है 123। और अगर ये क्वेश्चन पूछे कि मान लीजिए क्या अध्यादेश है वो एक अधिनियम है, तो हाँ जी ये एक अधिनियम है। और कैसा अधिनियम है? तो ये है अस्थाई, अस्थाई है, तो ये भी आप याद रखिएगा। अब चलिए राष्ट्रपति का आपको पता चल गया, अब हम ऑप्शन का भी देखते हैं। ये अनुच्छेद 213 किसका है? तो ये है राज्यपाल। जो राज्यपाल है वो अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो वो है अनुच्छेद 213। एंड अनुच्छेद 72 ये क्या है? राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति। जो राष्ट्रपति है उसकी क्षमादान शक्ति कौन से अनुच्छेद में है? तो वो है, ये आप सबको पता है, वो है अनुच्छेद 72, पहले वाली क्लास में भी मैंने बताया हुआ है। एंड अनुच्छेद 61 ये क्या है? तो ये है महाभियोग, जो जिसे बोलते हैं इम्पीचमेंट, इंग्लिश में बोलते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग जो है वो किस अनुच्छेद में है? तो वो है अनुच्छेद 61। तो देखिए आपको इसमें सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। एंड जो क्षमादान शक्ति है, ये तो मान लीजिए कि 72 वाला है राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति, तो राज्यपाल का ये क्वेश्चन भी आपके मन में आएगा कि राज्यपाल का कौन सा है? तो वो है 161। राज्यपाल का क्या है? 161। और मैंने आपको पिछली क्लास में अच्छे से समझाया है, आप ज़रूर देखिएगा कि जो राष्ट्रपति है वो तो मृत्यु दंड, मैंने उसमें बताया है कि मृत्यु दंड एंड कोर्ट मार्शल इन दोनों को जो है वो क्षमा कर सकता है, बट राज्यपाल ऐसा नहीं कर सकता। राज्यपाल जो है मृत्यु दंड एंड कोर्ट मार्शल इन दोनों को क्षमा नहीं कर सकता है। कौन कर सकता है? तो वो है राष्ट्रपति। तो ये सारे पॉइंट आप याद रखिएगा। अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति की अध्यादेश शक्ति, अनुच्छेद 213 राज्यपाल की जो अध्यादेश शक्ति है, अनुच्छेद 72 राष्ट्रपति जो है क्षमादान की जो शक्ति है वो है, अनुच्छेद 61 महाभियोग, राष्ट्रपति पर जो महाभियोग होता है वो है, एंड 161 जो है राज्यपाल की जो क्षमादान शक्ति है वो है। और याद रखिएगा कि राज्यपाल नहीं कर सकता है, राष्ट्रपति करता है। तो ये सारे पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
तो देखिए दूसरा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्यों को नामित किया जा सकता है? देखिए ये क्वेश्चन पूछा हुआ भी है, जो भी मैं इसमें कराऊंगी वो किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ है। तो राष्ट्रपति है, सबसे पहले देखिए कि राष्ट्रपति जो है राज्यसभा में कितने सदस्यों को जो है नामित कर सकता है, तो कितने? बारह। इसका राइट आंसर होगा बारह। और किस किस क्षेत्र में, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो कला के क्षेत्र में, कला हो गया, साहित्य के क्षेत्र में, कला, साहित्य एंड समाज, और कौन सा होगा? विज्ञान। तो ये क्षेत्र है। तो राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में बारह सदस्यों को जो है नामित किया जाता है। और क्षेत्र कौन सा है? तो कला है, साहित्य है, समाज है एंड विज्ञान क्षेत्र है। राज्यपाल भी जो है इतने ही इतने ही क्षेत्रों में जो है राज्यपाल भी जो है नामित करता है, बट एक और राज्यपाल में आ जाता है, कौन सा है वो? एक एक्स्ट्रा कौन सा? सहकारी सेवा में भी। जो सहकारी सेवा है इन चारों के ये चारों में तो करता ही है राज्यपाल, और सहकारी सेवा में भी करता है। तो आपको याद रखना है, दोनों के बीच का डिफरेंस याद रखिएगा कि राष्ट्रपति जो है कला, साहित्य, समाज और विज्ञान इन चारों में करता है, और राज्यपाल जो है इन चारों के अलावा एक सहकारी सेवा मतलब पांच, इन पांचों में जो है राज्यपाल इन पांचों क्षेत्रों में भी करता है। तो राष्ट्रपति का जो राज्यसभा का सदस्यों को जो नामित करता है, कितने को करता है? तो वो है बारह। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ट्वेल्व। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए ये क्वेश्चन कितनी इसमें पूछा हुआ एग्जाम में, मैंने इसलिए यहाँ पर सारी चीज़ें लिख दी हैं सो that आपको ये समझ में आए कि हाँ जो पढ़ा रही हूँ वो इंपॉर्टेंट है एंड वो आपको आगे भी देखने को मिलेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, ये इसके बारे में मैंने आपको डिटेल में पढ़ाई हुई, तो एक बार और देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? आपको इसमें गलत वाला बताना है कि भारत के सं, पहला देखिए, भारत के संविधान अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति के महाभियोग इंपीचमेंट की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है। महाभियोग प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। महाभियोग प्रस्ताव सदन की कुल सदस्यता के दो तिहाई से अधिक दो तिहाई से अधिक बहुमत से पारित किया जा सकता है। एंड लास्ट वाला देखिए क्वेश्चन, राष्ट्रपति पर महा जो राष्ट्रीय सुरक्षा के उल्लंघन के लिए महाभियोग चलाया जा सकता है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी, देखिए यहाँ पर पहले हम इसको देख लेते हैं। देखिए जो महाभियोग है, मैंने आप, आपको बताया अभी, महाभियोग जिसे क्या बोलते हैं, इम्पीचमेंट, ये किस अनुच्छेद में है? तो ये है अनुच्छेद इकसठ में। किसमें है? इकसठ में है। और महाभियोग जो शब्द है ये भी याद रखिएगा, ये केवल राष्ट्रपति के लिए प्रयोग किया जाता है। एंड भारत के संविधान के लिए जो है ये सबसे बड़ा बहुमत महाभियोग की प्रक्रिया है।
मतलब जो भारत के संविधान में ये सबसे बड़ा जो बहुमत होता है वो महाभियोग की प्रक्रिया के लिए ही है। तो ये भी याद रखिएगा, अनुच्छेद है 61 और ये केवल राष्ट्रपति के लिए प्रयोग किया जाता है। और इसकी जो बहुमत होती है, जब महाभियोग जो है लगाया जाता है राष्ट्रपति पर, तो उसकी बहुमत कितना होता है वो ये आपको हमेशा याद रखना है। तो याद रखिएगा कि कुल सदस्य संख्या का, मैं यहाँ पर आपको लिख कर बता रही हूँ, याद रखिएगा कि बहुमत कितना होना चाहिए, कुल सदस्य संख्या का, कुल सदस्य संख्या का कितना, दो तिहाई, इतना होना चाहिए बहुमत। तो इसलिए जो है ये क्या है, सबसे बड़ा बहुमत जो है महाभियोग की प्रक्रिया है, जिसमें कितना होना चाहिए, कुल सदस्य संख्या का टू बाई थ्री एंड अनुच्छेद है 61। और जो राष्ट्रपति है उस पर जो इम्पीचमेंट है, महाभियोग है, इम्पीचमेंट जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सॉरी हिंदी में महाभियोग, ये क्या होता है कि किसी भी सदन में आ सकता है। ये जो इम्पीचमेंट होता है वो किसी भी सदन में हो सकता है और इस किस आधार पर लगाया जाता है, जो राष्ट्रपति है उस पर महाभियोग या इम्पीचमेंट किस आधार पर लगाया जाता है, तो वो है केवल एकमात्र आधार है, कौन सा है वो, अतिक्रमण। ये आधार याद रखिएगा, अगर आपको ये याद रहेगा तो कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। तो केवल एक आधार पर जो है इम्पीचमेंट, जिसे हिंदी में बोलते हैं महाभियोग, उसका आधार कौन सा है, तो वो है अतिक्रमण। अतिक्रमण के आधार पर जो है राष्ट्रपति पर इम्पीचमेंट लगेगा एंड ये किसी भी सदन में जो है हो सकता है। अब हम ऑप्शन देखते हैं। देखिए सबसे पहले इसमें जो क्वेश्चन है ये पांच एक नए जो है नए क्वेश्चन है, ये जो चारों हैं। तो देखिए भारत के संविधान अनुच्छेद 61 में राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है, तो यस ये एकदम करेक्ट है। महाभियोग प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है, ये भी राइट है। महाभियोग प्रस्ताव सदन की कुल सदस्यता के, अभी मैंने आपको बताया कि कितना बहुमत होना चाहिए, टू बाई थ्री, तो ये दो बाई दो तिहाई से अधिक बहुमत से पारित किया जा सकता है, ये भी राइट है। एंड राष्ट्रपति पर जो राष्ट्रीय सुरक्षा है, सुरक्षा के उल्लंघन के लिए महाभियोग चलाया जा सकता है, तो ये गलत है। क्यों? क्योंकि एक ही आधार पर इम्पीचमेंट लगाया जाता है और वो कौन सा है, अतिक्रमण। तो याद रखिएगा इसलिए ये गलत है। और इसमें क्वेश्चन में क्या पूछा है कि आपको गलत वाला बताना है और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए नहीं, अतिक्रमण के आधार पर लगेगा। अब हमारा next question, question number four. देखिए क्वेश्चन नंबर फोर इज, ये भी पूछा हुआ है, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति निर्विरोध, जो राष्ट्रपति निर्विरोध निर्वाचित हुआ था। सबसे पहले ये निर्विरोध क्या होता है कि निर्विरोध का मतलब होता है कि सामने जितने भी कैंडिडेट थे सब रिजेक्ट हो गए और केवल एक बचे, वो कौन थे? तो वो थे नीलम संजीव रेड्डी। ये क्या थे? राष्ट्रपति निर्विरोध निर्वाचित हुए, इलेक्ट हुए। और निर्विरोध का मतलब होता है कि सामने जितने भी कैंडिडेट थे सब के सब रिजेक्ट हो गए, केवल एक बचे नीलम संजीव रेड्डी, जिन्हें क्या बनाया गया? राष्ट्रपति निर्विरोध जो है ये निर्वाचित हुए थे। और नीलम संजीव रेड्डी जो है इनके बारे में एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि पहली बार जो राष्ट्रपति का चुनाव, जो राष्ट्रपति का जो चुनाव हुआ था, पहली बार राष्ट्रपति का चुनाव ये लड़े तो ये हार गए, और कौन बने? तो वो बने आपको पता ही है वी वी गिरी। ये हार गए थे जब पहली बार हुआ चुनाव ये लड़े थे तो ये हार गए, और कौन बने? वी वी गिरी। और जब दोबारा से राष्ट्रपति का चुनाव ये लड़े, जब ये दोबारा से राष्ट्रपति का चुनाव लड़े तो ये क्या बने? निर्विरोध राष्ट्रपति बन गए। तो यही इसमें क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि भारत का निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति निर्विरोध निर्वाचित हुआ था, तो उनका नाम है नीलम संजीव रेड्डी। ये इसका राइट आंसर है। अब देखिए जो डॉक्टर एस राधाकृष्णन है, ये कौन है? ये हैं भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति। ये भारत के जो हैं फर्स्ट उपराष्ट्रपति हैं, जिसे बोलते हैं इंग्लिश में वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति। तो ये क्या है? भारत के पहले उपराष्ट्रपति। एंड डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आप सबको पता है कि ये भारत के जो हैं पहले राष्ट्रपति हैं, ये पहले राष्ट्रपति हैं। और डॉक्टर एस राधाकृष्णन भारत के पहले उपराष्ट्रपति हैं। तो इसमें सारी चीज़ें पता चल गई। एंड जो ये डी है रामनाथ कोविंद, इनके बारे में तो आप सबको पता है कि ये जो है अभी जो सत्रहवीं लोकसभा है, ये भी याद रखिएगा, ये भी पूछता है कि कौन सी लोकसभा चल रही है अभी, तो कौन सी लोकसभा है? सत्रहवीं लोकसभा। उसके जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? तो वो हैं रामनाथ कोविंद। तो ये भी आप याद रखिएगा। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव भी जो है देखिए तीन कितने सारे एग्जाम में ये पूछा हुआ है, मृत्यु दंड के मामले में क्षमा देने का अधिकार किसे है? अभी मैंने आपको जो पहला क्वेश्चन पढ़ाया था उसी में बताया कि जो मृत्यु दंड है ये केवल जो है राष्ट्रपति ही इसे क्षमा कर सकता है। और अनुच्छेद भी मैंने आपको बताया था कि अनुच्छेद कौन सा है, तो वो है मृत्युदंड के मामले में जो क्षमा देने का अधिकार है उसका अनुच्छेद है राष्ट्रपति, सॉरी 72, और राष्ट्रपति ही कर सकता है। राष्ट्रपति जो है court martial, court martial and मृत्युदंड, इन दोनों को क्षमा कर सकता है। राज्यपाल जो है वो नहीं कर सकता है। और मैंने राज्यपाल का अनुच्छेद भी आपको बताया है 161 एंड राष्ट्रपति का है 72। तो देखिए इसमें पूछा है कि मृत्युदंड के मामले, मामले में क्षमा देने का अधिकार किसे है, तो वो किसे है? राष्ट्रपति को है। राष्ट्रपति जो है वही केवल जो है क्षमादान को माफ कर सकता है। एंड इसमें ये देखिए भारत के महान्यायवादी, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी अटॉर्नी जनरल को हिंदी में क्या बोलते हैं? भारत के महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो ये क्या है, ये जो अटॉर्नी जनरल है इसे मत, इसे क्या बोलते हैं? सर्वोच्च विधि अधिकारी या फिर सबसे बड़ा वकील। ये तो आप सबको पता है कि भारत का जो सबसे बड़ा वकील होता है वो अटॉर्नी जनरल होता है, जिसे भारत के महान्यायवादी कहते हैं। अनुच्छेद कौन सा है इनका? अनुच्छेद है इनका 76। और अभी वर्तमान में हमारे भारत के महान्यायवादी कौन है? तो वो है के के वेणुगोपाल। ये आपको पता ही है वो कौन है, के के वेणुगोपाल। और ये मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, तो ये भी आप याद रखिए। और हाँ देखिए, जो भारत के महान्यायवादी हैं जिसे अटॉर्नी जनरल बोलते हैं, वो ज्वाइंट सिटिंग, जो ज्वाइंट सिटिंग होगी उसमें जो है भाग तो ले सकता है, बट वोटिंग में, ये याद रखिएगा, ये हमेशा याद रखिएगा कि वोटिंग में भाग नहीं ले सकता है। अटॉर्नी जनरल जो है ज्वाइंट सिटिंग में भाग ले सकता है, बट वोटिंग में भाग नहीं ले सकता है। इनका अनुच्छेद है 76। और अभी वर्तमान में कौन है? के के वेणुगोपाल। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना भी चाहूँगी कि जो भारत के पहले, भारत के जो पहले अटॉर्नी जनरल फर्स्ट वो कौन थे? तो वो हैं, ये पहले थे इसलिए याद रखिएगा, वो थे सीतलवाड़। ये नाम याद रखिएगा, सीतलवाड़ जो है वो भारत के पहले महान्यायवादी हैं। तो ये भी सारे पॉइंट आप इसमें याद रखिएगा। अब चलिए, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति। एंड क्वेश्चन नंबर 6 इज, भारत में निम्न में से किस लोकसभा अध्यक्ष का कुल कार्यकाल सर्वाधिक रहा है? मतलब इसमें आपको बताना है कि किसका, किस लोकसभा अध्यक्ष का जो कार्यकाल है वो सबसे अधिक रहा है। तो देखते हैं, देखिए इसमें सबसे अधिक जो है आप लोगों को पता होगा कि डॉक्टर बलराम जाखड़, इनका जो है, इनका कार्यकाल कितना था? 1980 से 89। तो सबसे अधिक जो है इन्हीं का कार्यकाल रहा लोकसभा अध्यक्ष में, सबसे अधिक कार्यकाल जो है बलराम जाखड़ जी का रहा है। तो ये भी याद रखिएगा। ये जो है जेवी मावलंकर, इनका पूरा नाम याद रखिएगा गणेश वासुदेव मावलंकर। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ गणेश वासुदेव जीवी, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में जो है पूरा नाम दे देता है तो हमें लगता है कि ये कौन सा नाम है, इसलिए पूरा नाम याद रखिएगा गणेश वासुदेव मावलंकर। ये क्या है, ये जो है फर्स्ट स्पीकर हैं, पहले जो है लोकसभा का जो पहला अध्यक्ष ये कौन है, यही है फर्स्ट स्पीकर। ये भी आप याद रखिएगा। पहले जो लोकसभा के अध्यक्ष वो कौन थे, तो जीवी मावलंकर। और पहली महिला जो है वो कौन थी, तो वो है मीरा कुमार। अभी तक जो है लोकसभा स्पीकर में दो ही महिलाएं रही हैं, आपको पता है, एक मीरा कुमार और दूसरी सुमित्रा महाजन। और पहली महिला कौन है, ये है फर्स्ट महिला स्पीकर श्रीमती मीरा कुमार। और डॉक्टर बलराम जाखड़ का आपको बताया मैंने कि सबसे अधिक कार्यकाल इन्हीं का रहा है। और ओम बिरला ये जो है वर्तमान में, वर्तमान में क्या है, अभी जो कौन सी लोकसभा चल रही है, तो अभी चल रही है सत्रहवीं लोकसभा, और उसी में वर्तमान के क्या है ये हमारे लोकसभा स्पीकर। तो अगर ये क्वेश्चन पूछे कि अभी जो है वर्तमान में हमारे स्पीकर, लोकसभा के स्पीकर कौन है, तो वो है ओम बिरला। और ये आपको पता है कहाँ से आते हैं, तो कोटा बूंदी, यहाँ से ये चुनकर आते हैं कोटा बूंदी। और ये हमारे वर्तमान में क्या है, स्पीकर है लोकसभा के। तो ये भी आप पॉइंट इसमें याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर होगा, क्वेश्चन में पूछा था कि सबसे अधिक जो है लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल किसका सर्वाधिक रहा है, तो वो है डॉक्टर बलराम जाखड़। अब चलिए हमारा next question, question number seven, सांसद की निधि की वर्तमान राशि कितनी है। आपको ये बताना है कि जो सांसद की निधि है उसमें वर्तमान राशि कितनी है। सबसे पहले जो सांसद की निधि है इसको क्या बोलते हैं, एमपी लेड्स। ये भी याद रखिएगा, एमपी लेड्स। एमपी का मतलब आपको पता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एमपी का मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। एल का मतलब हो गया लोकल, लोकल हो गया। ए का मतलब हो गया एरिया, लोकल एरिया। डी का मतलब हो गया डेवलपमेंट, एंड एस का मतलब हो गया स्कीम, एस का मतलब हो गया स्कीम। तो एमपी लेड्स का मतलब member of parliament local area development scheme, ये इसका पूरा नाम याद रखिएगा। ये 1993 में स्टार्ट हुआ था, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में स्टार्ट हुआ था। और उस टाइम पे जो प्राइम मिनिस्टर कौन थे, तो वो थे पीवी नरसिम्हा राव थे। तो ये था इसका पूरा, जो जो भी चीज़ें इससे बन सकती हैं इंपॉर्टेंट, वो सारी इसमें चीज़ें मैंने लिख दी हैं, आप इसे नोट कर लीजिएगा। तो इसमें पूछा है कि सांसद की निधि की वर्तमान राशि कितनी है, तो वो कितनी है, ये है पाँच करोड़ रुपए। और ये भी ये भी याद रखिएगा कि ये समाप्त नहीं होता है। और इसकी वर्तमान राशि कितनी है, पाँच करोड़ रुपए, पाँच करोड़ रुपए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पाँच करोड़ रुपए। एंड अब हमारा next question, question number eight, किस अनुच्छेद के प्रावधानों के तहत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक को राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जा सकता है? तो इसमें है कि किस अनुच्छेद के प्रावधानों के तहत जो लोकसभा है और राज्यसभा की जो संयुक्त बैठक, जिसे बोलते हैं ज्वाइंट सिटिंग, तो आपको अनुच्छेद बताना है। तो वो अनुच्छेद कौन सा है, अनुच्छेद 108, 108 के द्वारा जो है लोकसभा और राज्यसभा की जो संयुक्त बैठक होती है उसको कौन बुलाता है, तो उसे बुलाता है राष्ट्रपति। ये भी याद रखिएगा कि राष्ट्रपति जो है वो वो बुलाते हैं और इसका अनुच्छेद है अनुच्छेद 108। और ये भी याद रखिएगा कि जो राष्ट्रपति द्वारा जो मनोनीत सांसद है, जो पहले वाला क्वेश्चन है मैं उसमें आपको बताना चाहूँगी कि जो राष्ट्रपति है, ये क्वेश्चन जो है वैसे पूछा तो नहीं गया है बट कभी पूछ दे तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। देखिए यहाँ पर मैं आपको लिख कर बता देती हूँ कि राष्ट्रपति द्वारा जो मनोनीत सांसद हैं, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सांसद जो है अपनी सांसद निधि का, ये भी याद रखिएगा कि अपनी सांसद निधि का उपयोग कहाँ कर सकता है। अगर ये क्वेश्चन पूछे तो राष्ट्रपति जो है अपनी सांसद निधि का जो उपयोग है वो भारत में कहीं भी कर सकता है, भारत में कहीं भी कर सकता है। तो राष्ट्रपति अपने मनोनीत सांसद जो है अपनी सांसद निधि का जो उपयोग है वो भारत में कहीं भी कर सकता है। बट जो राज्यसभा है वो कहाँ पर करेंगे, तो ये भी याद रखिएगा, जो राज्यसभा है, राज्यसभा जहाँ से वो निर्वाचित होकर होते हैं वहीं पर करेगा अपना, अपने राज्य में, और जो लोकसभा है वो अपने निर्वाचन क्षेत्र में करेगा। बट राष्ट्रपति जो है भारत में कहीं भी अपनी सांसद निधि का उपयोग कर सकता है। अब चलिए जो हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, किस अनुच्छेद के प्रावधानों के तहत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ज्वाइंट सिटिंग, मैंने अभी अब आपको बताया कि ये राष्ट्रपति के द्वारा बुलाया जाता है, अनुच्छेद है इसका 108, तो इसका राइट आंसर होगा 108, इसको राष्ट्रपति के द्वारा जो है बुलाया जाता है। और इसकी अध्यक्षता कौन करता है, तो वो करता है लोकसभा का स्पीकर। इसकी अध्यक्षता कौन करता है, लोकसभा का स्पीकर करता है, और अनुच्छेद भी इसका आपको याद रखना है। राज्यसभा का जो सभापति है, ये मैं आपको बता रही हूँ, देखिए जो राज्यसभा है, राज्यसभा का सभापति, राज्यसभा का जो राज्यसभा का सभापति है वो ज्वाइंट सिटिंग में भाग नहीं ले सकता है। ये भी याद रखिएगा, ये ज्वाइंट सिटिंग में भाग नहीं ले सकता है। और भारत का जो उपराष्ट्रपति है, भारत का जो वाइस प्रेसिडेंट है, वो भी ज्वाइंट सिटिंग में भाग नहीं ले सकता है। इसके पहले मैंने आपको बताया था कि जो भारत के महान्यायवादी हैं वो ज्वाइंट सिटिंग में भाग तो ले सकते हैं बट वोटिंग में भाग नहीं ले सकते हैं। और राज्यसभा का जो सभापति है और भारत का जो उपराष्ट्रपति है वो ज्वाइंट सिटिंग में भाग नहीं ले सकता है। तो ये दो पॉइंट भी हमेशा याद रखिएगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 108। अब चलिए हमारा next question, question number nine, Rajya Sabha का सदस्य बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु कितनी है? इससे जो है ये चारों का मैं आपको बता दूंगी किसके लिए कितनी जो है मिनिमम एज होनी चाहिए। तो देखिए अगर जो है राज्यसभा का सदस्य बनना है तो उसके लिए जो है मिनिमम जो एज है वो कितनी होनी चाहिए, तो वो है तीस। इसका राइट आंसर होगा तीस। लोकसभा का सांसद, लोकसभा का सांसद बनने के लिए कितनी होनी चाहिए, पच्चीस होनी चाहिए। राज्यसभा का सांसद बनने के लिए जो है तीस होनी चाहिए। और वोट डालने की जो वोट है वो वोट डालने की जो उम्र है वो कितनी होनी चाहिए, अठारह। और राष्ट्रपति का कितना होना चाहिए, राष्ट्रपति बनने के लिए यहाँ लिख देती हूँ, राष्ट्रपति बनने के लिए जो एज है वो कितनी होनी चाहिए, तो वो होनी चाहिए पैंतीस। तो देखिए राष्ट्रपति के लिए पैंतीस चाहिए, लोकसभा के लिए जो मिनिमम एज है वो पच्चीस, राज्यसभा के सांसद के लिए तीस एंड वोट डालने की जो उम्र है अठारह। तो इसमें क्या पूछा है, इसमें पूछा है कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आवश्यक जो मिनिमम एज है वो कितनी होनी चाहिए, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 30 वर्ष। और मैंने आपको बताया 25 वर्ष किसका, 25 जो है लोकसभा का सांसद का एंड 35 जो है वो राष्ट्रपति का है। ये भी आप याद रखिएगा। और वोट डालने की है 18। तो ये था क्वेश्चन नंबर 9। अब चलिए हमारा next question, question number 10, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से असुमेलित है। इसमें हमें बताना है कि कौन सा जो है जिसका मिलान जो है वो सही नहीं है, मतलब आपको गलत वाला बताना है। तो देखिए सबसे पहले जो पहला संविधान संशोधन हुआ था, पहला संविधान संशोधन कब हुआ था? तो ये हुआ था 1951 में, 1951 में हुआ। किस अनुसूची में? अनुसूची 9 में। और ये किससे रिलेटेड है? तो लैंड रिफॉर्म, जिसे हिंदी में बोलते हैं भूमि सुधार। भूमि सुधार, एक ये जो क्वेश्चन है यूपी टेट में ऐसे पूछा था कि भूमि सुधार जो है वो कौन से संविधान संशोधन में है, तो वो है पहला संविधान संशोधन लैंड रिफॉर्म, अनुसूची 9 है और 1951 में ये स्टार्ट हुआ था। एंड दूसरा क्वेश्चन, बयालीसवां संविधान संशोधन ये कब हुआ? तो ये हुआ था 1976 में। ये 1976 में हुआ और लागू कब हुआ था? 1977 में। 1977 में ये लागू हुआ और 1976 में ये स्टार्ट हुआ था। और बयालीसवां संविधान संशोधन जो है ये किससे संबंधित है? तो प्रस्तावना में संशोधन, और प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है तो यस, प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है। तो ये था दूसरा क्वेश्चन, ये भी करेक्ट है। सी देखिए, जो चौवालीसवां संविधान संशोधन है इसमें दिया है कि मतदान की उम्र में परिवर्तन, ये गलत है क्योंकि जो चौवालीसवां संविधान संशोधन है वो किससे रिलेटेड है? तो ये है संपत्ति का अधिकार, संपत्ति के अधिकार से रिलेटेड है, जो कि कब हुआ? 1978 में। तो चौवालीसवां संविधान संशोधन जो है इसमें क्या किया गया कि जो संपत्ति के अधिकार को, संपत्ति के अधिकार को फंडामेंटल राइट मतलब मौलिक अधिकार से निकाल कर किसमें शामिल कर दिया गया? अनुच्छेद 300 ए, अनुच्छेद 300 ए में जो है इसको शामिल कर दिया गया और क्या बनाया गया? विधिक अधिकार, मतलब लीगल राइट, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं लीगल राइट। तो पहले क्या था कि जो पहले संपत्ति का अधिकार है वो आप सबको पता है कि वो एक मौलिक अधिकार में था, बट उसको क्या किया गया, चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा जो कि 1978 में संपत्ति के अधिकार को जो है मौलिक अधिकार से निकाल कर अनुच्छेद 300 ए में शामिल कर दिया गया और ये क्या बन गया, विधिक अधिकार, इसको विधिक अधिकार बना दिया गया, मतलब लीगल राइट। तो ये इसलिए गलत हो गया है। और यहाँ पर ये जो लिखा है कि मतदान की उम्र में परिवर्तन, तो मतदान की उम्र में परिवर्तन का संविधान संशोधन कौन सा है? तो वो है इकसठवां, 61। जो 61 संविधान संशोधन है उसके द्वारा क्या किया गया, ये कब हुआ था? 1989 में।
1989 में जो राजीव गांधी राजीव गांधी थे उस टाइम पे, तो राजीव गांधी के समय में क्या किया गया कि मतदान जो वोटिंग है, जो वोट डालने की उम्र है, वो पहले कितनी थी? वो पहले 21 थी। आप सबको पता है कि पहले वोट डालने की उम्र कितनी थी? 21 थी। तो राजीव गांधी जी ने क्या किया उस टाइम पे कि जो वोट डालने की उम्र है 21 से घटाकर कितनी कर दी गई? 18। तो अब कितनी हो गई है वोट डालने की उम्र? अब है 18, बट पहले ये कितनी थी? 21 थी। तो वो इसी इसी संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था। इकसठवां संविधान संशोधन 1989 में हुआ था, राजीव गांधी जी के समय में हुआ था। और इसमें जो है मतदान की जो उम्र है उसको 21 से घटाकर कितनी कर दी गई? 18 कर दी गई। तो ये था सी। अब जो लास्ट है डी, बावनवां संविधान संशोधन, जो 52 वाला जो संविधान संशोधन है ये किससे संबंधित है? ये दल बदल, दल बदल से संबंधित है। और ये हमेशा पूछता है कि दल बदल वाला जो है किस अनुसूची में है, ये भी याद रखना है। तो दल बदल जो है इसकी अनुसूची क्या है? तो इसकी अनुसूची है 10, अनुसूची है 10, और ये कब का है? 1985, 1985 का है। और इसी संविधान संशोधन में जो है बावनवां संविधान संशोधन ये दल बदल कानून से संबंधित है और अनुसूची 10 है। तो एक बार इसको पूरा देखते हैं। सबसे पहले देखिए जो पहला संविधान संशोधन है ये कब हुआ था? 1951 में हुआ था, अनुसूची 9 है और ये लैंड रिफॉर्म, भूमि सुधार से संबंधित है। बयालीसवां संविधान संशोधन ये जो है इसके द्वारा क्या किया गया कि ये कब का है? ये उन्नीस सौ जो 1976 है उस, उस टाइम पे हुआ, बट ये लागू हुआ था, इम्प्लीमेंट कब किया गया? 1977 में। और इसके द्वारा क्या हो, क्या हुआ कि प्रस्तावना में जो है संशोधन हो सकता है, ये इससे रिलेटेड था। एंड चौवालीसवां संविधान संशोधन ये वाला गलत है क्योंकि चौवालीसवां संविधान संशोधन जो है संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से निकाल कर अनुच्छेद 300 ए में शामिल किया गया और इसे क्या बनाया गया? विधिक अधिकार, लीगल राइट। एंड बावनवां संविधान संशोधन अनुसूची 10, और ये कौन सा कानून है? तो ये है दल बदल कानून जो कि 1985 का ये संविधान संशोधन है। तो ये थे आज के जो है संविधान के जितने भी महत्वपूर्ण संशोधन बन सकते हैं, जो भी एग्जाम में पूछा जाता है वो सारे मैंने आज आपको पढ़ाया है। कल दोबारा से जो इसका नेक्स्ट एपिसोड है वो लेकर आऊँगी। सो आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई आई होंगी। एंड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें polity, history, geography, civics, science सारे क्वेश्चन जो है मैं डे बाय डे कराऊंगी। तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि आप इसका रिवीजन करते रहना, नहीं तो पीछे की सारी चीज़ें आपको भूल जाएंगी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। कल मिलेंगे नए क्वेश्चन के साथ, नए कंटेंट के साथ। GK classes always with you. Thanks for watching.